हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? क्लास सेवन में आपका फिर से स्वागत है। Fibre to fabric आपका सेकंड चैप्टर और ये सेकंड पार्ट है। पिछले पार्ट में हमने फाइबर क्या होते हैं, प्लांट और एनिमल फाइबर के बारे में पढ़ा था। एनिमल फाइबर में सबसे पहले वुल, वुल हमको कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है ये हमने पढ़ा था। आज हम जानेंगे वुल को कैसे प्राप्त किया जाता है, कौन-कौन सी प्रोसेस हमें अपनानी पड़ती हैं कि हम एक शिप से वुल को हम प्राप्त कर सकते हैं। हमारी बुक में शिप के बारे में है, शिप से हमको वुल प्राप्त करना है। तो सबसे पहला स्टेप है rearing and breeding of sheep. कहने का मतलब है रेयरिंग मतलब पालना, शिप को पालना, और ब्रीडिंग यानी कि उनकी अच्छी नस्ल बनाने के लिए प्रजनन कराना। तो sheep are reared in many parts of our country like Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim, Arunachal Pradesh, Rajasthan, Punjab, Haryana, Gujarat. तो इन सभी राज्यों में क्या है, शिप को पाला जाता है। किसके लिए? वुल के लिए पाला जाता है। Sheep feed grass and leaves, जो ग्रास और लीव्स हैं उसको शिप को खाने के लिए दिया जाता है। They are also feed with a mixture of pulses, dal, corn, jowar, oil cake और मिनरल्स। ये भी जो चीज़ें हैं वो शिप को खाने के लिए दी जाती हैं। In winter sheep are kept indoor fed on leaves, grain and dry fodder. जब जाड़ों का मौसम होता है तो इनको भी ठंड लगती है, तो इनको क्या करते हैं, अंदर एक शेड होता है उसके अंदर उनको रखा जाता है और उनको सूखी घास और अनाज वगैरह ड्राई जो खाना होता है वो खाने के लिए दिया जाता है। और जब ब्रीड यानी कि अच्छी ब्रीड के लिए क्या किया जाता है, पेरेंट्स में से, पेरेंट्स यानी कि जो भी माता पिता जो होते हैं तो उनमें से एक को अच्छी नस्ल का होना ज़रूरी है, जिससे कि जो बच्चा हो, जो बेबी शिप हो, वो क्या हो, वो भी अच्छी नस्ल का हो। अच्छी नस्ल का होगा तो हमें क्या होगी, अच्छी वुल प्राप्त होगी। इसलिए उनकी ब्रीडिंग के लिए भी व्यवस्था अच्छे से की जाती है। नेक्स्ट स्टेप होता है जब हमारे पास बहुत सारी भेड़ है वो जमा हो गई हैं, अच्छी नस्ल की भेड़ है, उनका हम पालन कर रहे हैं, खाना वाना खिला रहे हैं, उनको क्या किया जाता है, इस तरीके से पाला जाता है। फिर उसके बाद processing fibre to into wool, जो फाइबर उनसे मिलता है, जो शीप हैं उसको वुल में प्रोसेस कैसे तरीके से किया जाता है, उसके स्टेप्स हैं। पहला शेयरिंग, हमने पिछले वीडियो में भी देखे थे, स्काउरिंग, सॉर्टिंग, रिमूव बर्स, डाइंग और रोलिंग। ये स्टेप के से हमें क्या मिलती हैं, वुल मिलती है। तो सबसे पहला स्टेप है शेयरिंग। तो इसमें क्या किया जाता है, जो शिप है उसके फ्लीस यानी कि जो बाल हैं उनको क्या किया जाता है, शिप की पतली सी एक लेयर होती है, स्किन की लेयर, उसके सहित निकाला जाता है। कुछ औजार होते हैं उसके ज़रिए उससे, उसके शरीर से उन बालों को निकाला जाता है। तो ये बाल निकालने की जो प्रोसेस होती है ये कहलाती है शेयरिंग। आप देख रहे होंगे जो ये शेप है इसकी बाल निकाले जाते हैं और इसमें हल्की सी एक स्किन की लेयर भी होती है। तो ये ये स्टेप कहलाता है शेयरिंग। दूसरा है स्काउरिंग। फिर क्या किया जाता है, जो हम निकाली है शिप की जो स्किन के साथ जो फ्लीस निकाले हैं उनको क्या किया जाता है, धोया जाता है। बड़े-बड़े टैंक होते हैं उसमें उनको धोया जाता है ताकि जो उसमें गंदगी हो, धूल मिट्टी हो, वो साफ़ हो जाए। It is done by machine. ये मशीनों से किया जाता है क्योंकि जब बहुत सारी हमने भेड़ पाली है, बहुत सारी वूल निकाली है, जो उनके बाल हैं वो निकाले हैं और उनको फटाफट मशीनों में धोया जाता है, बड़े-बड़े टैंकों में धोया जाता है। उसके बाद सॉर्टिंग। जब धो लेते हैं तो उसके बाद hair skin is sent to a factory where hairs of different texture are separated. यानी कि सॉर्टिंग मतलब होता है छांटना। तो वहाँ पे क्या किया जाता है, जब वो धो लेते हैं उसको भेजा जाता है एक मश फैक्ट्री में। वहाँ पे अलग-अलग टेक्सचर के अलग-अलग टाइप के जो बाल हैं उसके फ्लीस जो है उनको अलग-अलग किया जाता है। ये प्रोसेस कहलाती है सॉर्टिंग की। तो ये <clears throat> जहाँ पे फैक्ट्री में जो लोग काम करते हैं वहाँ पे एक संकट पैदा हो जाता है, ऑक्यूपेशनल हैज़ार्ड है जो। Wool industry is an important mean of livelihood for many people in our country. जो वुल इंडस्ट्री है जहाँ पे वुल बनती है वो क्या है, एक इंपॉर्टेंट <clears throat> जो वह इम्पोर्टेंट चीज़ है जहाँ लोग, बहुत सारे लोग काम करते हैं, जिससे कि क्या होता है, जॉब वहाँ पे जॉब करते हैं, कोई छांटने का काम करता है, कोई धोने का काम करता है। लेकिन क्या है, ये जॉब रिस्की है क्योंकि जो Sheep है वो क्या होती है, कभी-कभी एक बैक्टीरियम होता है एंथ्रेक्स, आप नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर एक बैक्टीरियम एंथ्रेक्स होता है जो कि उससे इंसानों में भी पहुँच जाता है। इससे क्या होता है, वर्कर सारे बीमार हो जाते हैं और ये बहुत उससे फैल जाता है, जो कि ऑक्यूपेशनल जो हैज़ार्ड है उसको, यानी कि जो व्यवसाय है व्यवसाय में संकट पैदा कर देता है। इसलिए इसको ऑक्यूपेशनल, ऑक्यूपेशनल हैज़ार्ड बोलते हैं क्योंकि उसमें जो वर्कर्स हैं उन सभी के सभी में बीमारी पैदा हो जाती है। किसके कारण, जो ये बैक्टीरिया है उस बैक्टीरिया एंथ्रेक्स के कारण। तो अब हमने क्या कर लिया, यहाँ पे सेपरेट कर लिए कि क्या जो अलग-अलग टाइप के फ्लीस थे वो सेपरेट कर लिए।
नेक्स्ट जो स्टेप होता है क्लीनिंग ऑफ़ बर्स, यानी कि जो जिसमें अब जो स्मॉल फ्लफ़ी जो हम देखते हैं, ऊन देखते हैं, उसमें पतले पतले से रेशे जो चमक सी होती है एक रेशे, उनको क्या किया जाता है, उनको बर बोलते हैं और उनको अलग कर दिया जाता है और उसके बाद वापस फिर से धो देते हैं। धोने के बाद जो फाइबर, अगला स्टेप आता है डाई। जब हमने धो दिया, जो शिप है वो मेनली वाइट कलर की होंगी या ब्राउन कलर की होंगी, लेकिन वूल जो है अलग अलग कलर्स में आता है। तो उसके बाद उसको क्या किया जाता है, डाई किया जाता है। जिस भी कलर की आपको वूल चाहिए उस कलर में उनको डाई किया जाता है, अलग अलग कलर में डाई किया जाता है। नेक्स्ट डाई करने के बाद जो फाइबर है उसको क्या करते हैं, रोल कर देते हैं, बड़े बड़े उसमें रोल करके उनको सेपरेट करते जाते हैं और एक यार्न में बदल देते हैं, लंबे लंबे धागों में बदल देते हैं और वो तैयार हो जाता है किसके लिए, फाइबर जो जो फैब्रिक बनाने के लिए जो हम बुनाई करते हैं उसके लिए वो तैयार हो जाता है रोलिंग के बाद। तो ये सारे के सारे स्टेप होने के बाद हमें एक वूल मिलती है। सबसे पहले उसके हमने क्या किया, शिप से सबसे पहले वो जो फ्लीस थी वो निकाली, उसके बाद उसको धोया, उसकी डस्ट वस्ट साफ़ करी। उसके बाद साफ़ करने के बाद उसमें जो बर थे छोटे छोटे से उनको साफ़ किया और साफ़ करने के बाद उसका कलर कर दिया, उसमें डाई कर दी। डाई करने के बाद उसको रोलिंग से यार्न बनाया। यार्न से हम क्या करते हैं, सुंदर सुंदर जो भी कोट है, मफलर है, ये सभी हम क्या करते हैं, वुल के पहनते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे सिल्क, सिल्क कैसे प्राप्त होता है। तब तक के लिए आप इसे अच्छे से याद कीजिए। Thank you, bye bye.